अगली खबर है ग्वालियर से। ग्वालियर की तीन थानों की पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए गांजे की तस्करी करने जा रहे आठ तस्करों को पकड़ा है। तस्करों से पुलिस ने 540 किलो गांजा बरामद किया है। बरामद किए गए गांजे की कीमत लाखों में बताई जा रही है। फिलहाल पुलिस ने पकड़े गए सभी तस्करों के खिलाफ नारकोटिक्स अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर उनके इस गिरोह में शामिल अन्य लोगों के बारे में भी पूछताछ शुरू कर दी है। फिलहाल यह पता नहीं चल सका है कि तस्कर यह गांजा किसे सप्लाई करने जा रहे थे। ग्वालियर के एसपी अमित सांघी ने बताया है कि मुखबिर द्वारा पिन पॉइंट सूचना मिली थी कि आंध्र प्रदेश से मुरैना भारी मात्रा में गांजा सप्लाई होने आ रहा है। मुखबिर की सूचना पर पुलिस अधीक्षक ने झांसी रोड, इंदरगंज और कंपू थाना पुलिस की एक टीम बनाकर मादक पदार्थ को पकड़ने के लिए निर्देश दिया था। पुलिस टीम ने कार्रवाई करते हुए चेकिंग के दौरान लगभग चार बजे के करीब एक सफेद रंग की बिना नंबर की स्कॉर्पियो कार और एक ट्रक को शिवपुरी की तरफ से आते देखा। पुलिस ने बैरिकेड लगाकर इस ट्रक और स्कॉर्पियो को रोककर चेक किया तो उसमें आठ व्यक्ति बैठे हुए थे। पुलिस ने जब ट्रक और स्कॉर्पियो की चेकिंग की तो उसमें करीब 540 किलो, जी हाँ 540 किलो का गांजे के छोटे छोटे पैकेट बरामद हुए। बरामद हुए गांजे की कीमत करीब पैंसठ लाख रुपए बताई जा रही है। तस्करों से पूछताछ करने पर पता चला है कि वह यह गांजा आंध्र प्रदेश से मुरैना सप्लाई करने जा रहे थे, लेकिन सप्लाई करने से पहले ही वो पकड़ लिए गए। पुलिस अब यह भी पता लगा रही है कि तस्कर इस गांजे को मुरैना में किसे सप्लाई करने जा रहे थे। फिलहाल पुलिस के पकड़े गए सभी तस्करों के खिलाफ नारकोटिक्स अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर पूछताछ शुरू कर दी है। गिरफ्त में आए 28 वर्षीय अमित उर्फ करुआ पुत्र मनोज शर्मा निवासी ग्राम जौरी जिला मुरैना, 24 वर्षीय विजय पुत्र घूरेलाल परमार निवासी कैथरी धौलपुर राजस्थान, उनतीस वर्षीय सुशील पुत्र श्री कृष्ण कुशवाहा निवासी शिक्षा नगर ग्राम जौरी मुरैना, रामसिया पुत्र भगवान लाल कुशवाहा निवासी रूमीपुर रोड जौरा मुरैना, धर्मेंद्र उर्फ सुनील पुत्र बृजभान यादव निवासी ग्राम आमखेड़ा बदरवास शिवपुरी, राजेश पुत्र करण सिंह बघेल निवासी नगरा सिलावली पोरसा मुरैना, देवदत्त पुत्र पूजा राम कुशवाहा निवासी जगतपुर माता बसैया मुरैना, दीपक पुत्र संतोषी परमार निवासी कैथरी सैपऊ धौलपुर राजस्थान के रहने वाले हैं।
और इस ट्रक में इसके केबिन में और बॉडी में और साथ ही इसके साथ एक स्कॉर्पियो थी, करीब 540 किलो गांजा अलग अलग पैकेट्स में बरामद हुआ है और लगभग ये 50 लाख रुपए से ऊपर का है। इसमें कुल आठ आरोपी मिले हैं।